आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नए वीडियो पर, जहां पर हम सीखते भी हैं और पैसा भी कमाते हैं। आइए चलकर जानें निफ्टी और बैंक निफ्टी के बारे में, जो हमने आज अर्ली मॉर्निंग में प्रेडिक्शन की थी बेस्ड ऑन डाउ जोन्स और फॉरेन मार्केट्स के बेसिस पर, उसका क्या हुआ सबका विश्लेषण करेंगे और पांच स्टॉक का एनालिसिस करेंगे मंडे को क्या कर सकते हैं। हम ये भी बताएंगे हमने कैसे ग्यारह हजार नौ सौ चौसठ रुपए कमाए आज की ट्रेड में। चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं आज निफ्टी के अगर कारोबार की देखा जाए तो निफ्टी का जो कारोबार हुआ है वो काफी हमारी एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग हुआ है। मार्केट खुला नेगेटिव, फिर थोड़ा उसने रिकवरी करने की कोशिश की और फिर लेट हाफ में उसने रिकवरी पूरी की पूरी अपनी गिव अप कर दी। देखते हैं जरा इसका विश्लेषण क्या मतलब निकलता है इसका। तो भालू के पास लाठी थी और लाठी में भालू के बहुत दम था आज भी, जी हाँ। और ये लग रहा है कि जिस तरह से इसने सेकंड हाफ में गिरावट की है, आगे आने वाले टाइम में ये और भी गिरावट करेगा इसी तरह से। तो अगर हम बात करें आगे कि हमने आज क्या कारोबार किया, हमने करीब सवा दस बजे के आसपास अपनी पोजीशन अक्यूमुलेट करनी शुरू की थी यहाँ से, और हमारा टारगेट आते के साथ ही हम लोग अपनी पोजीशन से कट ऑफ हो गए थे। तो ये हमारा आज का था, डिटेल्स आपको आगे बताएंगे, पर जैसा हमारा एक्सपेक्टेशन था, जैसा हमारा प्रिडिक्शन था, एग्जैक्टली वैसे के वैसा हुआ है। अगर आज टॉप गेनर्स में देखें तो सिर्फ एक ही स्टॉक गेन में गेनर लिस्ट में है, मारुति, जो कि करीब 1.9% बढ़ा है। गिरने वाले स्टॉक में सारे के सारे, हमने बैंक स्टॉक बोले थे और मेटल स्टॉक बोले थे, सारे के सारे गिरे हैं। AXIS Bank 3.7% सबसे ज्यादा गिरा है, टाटा स्टील 3.7%, जिंदल स्टील 3.5%। तो ये सारे के सारे स्टॉक जैसे हमने प्रेडिक्ट किए थे एग्जैक्टली वैसे हैं। आप हमारा पुराना वीडियो देखिए, हम आपको बताएंगे उसके साथ में भी कहाँ पे है। तो हम चलकर आपको पहले बताते हैं कि निफ्टी के अलावा आप और क्या देख सकते हैं। अगर यहाँ पर देखें तो जो कोहराम मचा है वो मिड कैप में भी मचा है। नेक्स्ट 50 करीब 1.8% गिरा है और वहीं पे मिड कैप को देखेंगे तो मिड कैप में भी करीब 1.9% की गिरावट आई है। ऑटो थोड़ा सा संभला हुआ है, 0.6% के आसपास गिरावट है उसमें वहां पर। देखिए दोस्तों, ये हम वीडियो की बात कर रहे हैं जिसमें हमने बताया है crash is it going to be a black Friday, and then we have also given short banks. कौन कौन से बैंक बताए थे हम आपको बताते हैं सारे के सारे लिस्ट में। जो हमने बैंकिंग स्टॉक बताए थे वो सारे के सारे एज it is काम किए हैं। हमने बोला है short bank, ICICI bank, Axis bank, SBI bank and RELIANCE. तो पहले तीन तो हमारे एग्जैक्टली वैसे काम किए हैं, चौथा थोड़ा सा काम किया है, सारे टारगेट नहीं मिले चौथे में। हम आपको बताएंगे क्या किया था हमने और कैसे बताया था। आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा दोस्तों, आपको जस्ट रेफरेंस के लिए कमेंट भी दिखा रहे हैं तो देख लीजिए एक्यूरेट प्रेडिक्शन जैसे ICICI की बताई। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ये सारी इंफॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिल सके और आप उससे फायदा कर सके। तो आप सबसे पहले SBI बैंक को देखते हैं। तो देखिए SBI बैंक का क्या पैटर्न बन रहा है, क्यों हमने इसको शॉर्टिंग के लिए बोला था आपको SBI बैंक के लिए। आप चीजों को समझने की कोशिश कीजिए, तब आपको आगे फायदा होगा। तो जब यहाँ पर इस डेट में, यहाँ पर 31 अगस्त को जब सबसे पहली बार इसकी बड़ी बार बनी है जिसने अपनी पिछली ग्रीन बार को तोड़ दिया, तो वहां से वीकनेस आ गई थी स्टॉक में। थोड़ा सा रिट्रेस किया, करीब 38 परसेंटाइल का रिट्रेसमेंट है, और यहां से फिर इसने वीकनेस की और लग रहा था कि आज ये इस लेवल को तोड़ेगा और यहां से फिर नीचे जाएगा, और ऐसा ही हुआ। हमने आपको बोला था एग्जैक्टली यहां पर आप इसको बेच सकते हैं 212 211 के आसपास, और नीचे हमारा जो टारगेट था 201 202 तक का था, पर जो गया है वो करीब करीब 205 तक के आसपास गया है, जो कि फिर भी बहुत अच्छा है आपके लिए। प्रॉफिट प्रॉफिट है, जैसा चाहिए वैसा प्रेडिक्शन हुई जैसा हमने बताया था। वहीं पे AXIS Bank, AXIS Bank ने जैसा हमने कहा था वैसा हुआ एग्जैक्टली। आप वीडियो देख सकते हैं चाहे तो दोबारा से। AXIS Bank ने, जरा हम इसका पहले इंट्राडे चार्ट निकाल के बताते हैं, क्योंकि इसमें भी वीकनेस है, समझिए। यहाँ पे ये गिरा और इसने बड़ी ग्रीन बार का नीचे लेके आया, तो वीकनेस बन रही है चार्ट के बेसिस पर। अगर इसको हम 15 मिनट का चार्ट दिखाएं आपको आज की एक्टिविटी कैसी हुई है, तो नेगेटिव गैप डाउन खुलना था, उसके ऊपर थोड़ी देर चलना था और उसके बाद में फिर शॉर्ट होना था उसका। तो सेम हुआ, नेगेटिव खुला, यहां से फिर थोड़ा सा रिकवरी करने की कोशिश की, नया हाई बनाया और फिर यहां से गिरता रहा। 470 के आसपास हमने बेचने के लिए बोला था उसको, और देखिए करीब करीब 455 का आपको लेवल आराम से मिल गया है यहाँ पर। दोस्तों इस बात के लिए एक बार थम्स अप कीजिए। रात को हमने 3 बजे आपके लिए वीडियो बनाया था ये, अगर आपने उसके लिए फायदा उठाया है बहुत अच्छी बात है, नहीं फायदा उठाया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आगे का अपना काम देखिएगा। तो ये दोनों बैंक हो गए हमारे, AXIS Bank हमने बात किया, SBI बैंक, दोनों की बात की हमने यहाँ पर। तो दोनों से आपको काफी फायदा मिला होगा हमारी सलाह के हिसाब से। अब हम क्या करेंगे, अब हम ऑप्शन चेन का एनालिसिस करेंगे और देखेंगे कि कहाँ पे हमने आज रेंज शिफ्ट हो गई है, बड़ी तेजी से रेंज शिफ्ट हुई है। हमने जो स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट की है वो 11,200 से 11,800 तक की की है, और यहाँ पर देखेंगे कि कहाँ पे सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट की एडिशन हुआ है, जिससे पता लगे कि कहाँ पे शॉर्टिंग कैंडिडेट बन रहे हैं। तो 11,500 एक अच्छा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बनेगा। अब आज 14 लाख की मजबूत ओपन इंटरेस्ट ऐड हुआ है यहाँ पर। और यहीं पे देखें अगर कहाँ पे हमारा सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग है आज की तारीख में, वो भी 11,500 है। तो अभी बियर्स ने अपने मन को बना लिया है कि कुछ भी हो जाए इस वीक थर्सडे तक 11,500 के नीचे ही रहेगा मार्केट। तो आप ये तो हमें क्लियर लग रहा है कि मार्केट में बाउंस नहीं आएगा और 11,500 का एक अच्छा रेजिस्टेंस बन गया है यहाँ पर अभी के लिए। तो ये अच्छा व्यू बन रहा है बियर्स के लिए। दोस्तों अगर आप हमारी पेड सर्विस चाहते हैं जिसमें हम अपने कस्टमर्स को इंस्ट्रक्शन बताते हैं, तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं और ज्वाइनिंग एड्रेस है bhavnadhir number seven at the rate Gmail dot com पे। आ, इसके चार्जेस हैं eight thousand rupees month for month of September.
हमारा बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रही थी हमारे कुछ फॉलोअर्स की, कुछ व्यूअर्स की और कुछ फ्रेंड्स की कि सर आप टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कीजिए। फाइनली हमने आपके लिए टेलीग्राम चैनल स्टार्ट कर दिया है। आप इसका डिस्क्रिप्शन लिंक में ढूंढ सक, देख सकते हैं, ऊपर ही सबसे ऊपर है description. Subscribe the Telegram channel to get the latest videos as well as intraday levels हम वहां पे बताएंगे आपको, जो स्टॉक्स में आप काम कर सकते हैं, आप उसके बेसिस पर उनको ट्रेड कर सकते हैं अपने टाइम के लिए। शिव कुमार VermaTraders के नाम से है और आप इसको सर्च कर सकते हैं। अब अगर हम देखें पुट डाटा के बेसिस पर हम सपोर्ट ढूंढने की कोशिश करेंगे। आज इसका भी लेवल शिफ्ट हुआ है, जो नीचे का लेवल है 10,800 का, ऊपर का लेवल 11,400 का। तो यहाँ पर देखते हैं सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे ऐड हुआ है। तो आज का जो ओपन सबसे ज्यादा इंटरेस्ट ऐड हुआ है वो 11,000 पर हुआ है और इसमें करीब 8 लाख के आसपास ओपन इंटरेस्ट ऐड हुआ है और यहीं पर ओपन इंटरेस्ट की सबसे ज्यादा आउटस्टैंडिंग, टोटल आउटस्टैंडिंग भी यहीं पर है। तो इसका मतलब बुल्स अभी कह रहे हैं कि हम 11,000 पे डिफेंड करने की कोशिश करेंगे। तो एक वाइड रेंज बन गई है 11,000 से 11,500 के बीच में ये निफ्टी इस हफ्ते के लिए कारोबार करेगा। तो देखेंगे जैसे भी होगा आगे आने वाले टाइम के लिए, पर अभी के लिए एक रेंज जो बन गई है उससे लग रहा है कि कुछ आने वाले टाइम में इससे ज्यादा बाहर नहीं जा सकता है मार्केट। ये आपको ध्यान रखने वाली बात है। अब हम चलकर ICICI बैंक की बात करते हैं, क्योंकि उसकी प्रेडिक्शन 100% एक्यूरेट रही ICICI बैंक की। तो देखिए ICICI बैंक ने भी वीकनेस दिखाई थी, कल ही दिख गया था। कल वीकनेस के बाद में हमने आपको बोला था कि जहां भी आपको अपर लेवल पर शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी मिले वो शॉर्ट कीजिएगा, और 370 का लेवल हमने आपको उसको बताया था। तो अगर देखेंगे यहाँ पर 15 मिनट का चार्ट लगाते हैं ताकि आपको क्लियर समझ में आए कि 370 का लेवल एग्जैक्टली मिला है आपको। ये देखिए नेगेटिव खुला, चलता ऊपर गया और यहां से देखिए 375 के आसपास आपको बोला था, 375 से लेकर जो आपको लेवल मिला है वो करीब करीब यहाँ पे, सॉरी 378 तक का लेवल था और 378 आठ रुपए का प्रॉफिट आपको मिला है, 2% से ज्यादा का फॉल मिला है आपको अगर आपने हमारा एडवाइस को फॉलो किया होता ICICI बैंक में। और बहुत हेवीली ट्रेडिंग स्टॉक होता है तो आप इसको कंटिन्यूअसली ट्रेड कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। बहुत अच्छा ट्रेड है ट्रेडिंग के लिए इंट्राडे में। अब अगर हम बात करें, आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है। प्लीज सब्सक्राइब टू चैनल। यहाँ पे हमने एजुकेशन वीडियो की लिस्ट बनाई हुई है जिसमें काफी सारे वीडियो ऐड किए हुए हैं जिसको आप अपने टाइम के हिसाब से देख सकते हैं जैसा आपको कंफर्टेबल लगे। और साथ ही साथ में अगर आप चाहें तो एक रिक्वेस्ट हमारी आपके लिए है, अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हैं और आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज इस वीडियो को जरूर देखिएगा। 7 mistakes to avoid in market, ये हमारे 2 जनरेशंस की एक्सपीरियंस के बेसिस पर है। आप प्लीज इसको देखिए। अगर आप एक भी मिस्टेक अवॉइड कर पाए अपनी लाइफ में तो हम समझेंगे हमारा जो चैनल का ऑब्जेक्टिव है एजुकेट करना रिटेल इन्वेस्टर्स को, वो हमारा सफल हो गया है। अब RELIANCE में हमने भी शॉर्टिंग के लिए बोला था RELIANCE में, पर RELIANCE का मूवमेंट आज थोड़ा कम रहा है, हम दिखाते हैं। तो इसलिए बोला था कि 3 तो हमारे एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंगली एज it is गए हैं, पर चौथे में थोड़ा सा इतना ज्यादा व्यू नहीं बन पाया जो हम चाह रहे थे कि इसका गिरे मार्केट, क्योंकि इसने मार्केट को थोड़ा संभाला है आज। देखिए खुला नीचे, पर खुलते के साथ ही इसमें रेड कैंडल नहीं बनी, इसमें ग्रीन कैंडल बनी और ये गया फिर ऊपर यहाँ तक, यहाँ पे इस लेवल तक। उसने पुराना लेवल भी नहीं तोड़ा यहाँ पर और उसके बाद में गिरा, पर इतना ज्यादा नहीं गिरा जितनी हमारी उम्मीद थी, उतना ज्यादा नहीं गिरा ये। 2050 तक हमारा का एक्सपेक्टेशन था पर वो नहीं हुआ है। 2080, 2090 से लेकर ये 2000 करीब करीब 78 तक गया है। तो दोस्तों चार में से चार प्रेडिक्शन में से तीन प्रेडिक्शन सही हुई है, एक प्रेडिक्शन पार्शियली सही हुई है कह सकते हैं, आधा टारगेट मिला है, दूसरा टारगेट नहीं मिल पाया है इसका। अब अगर यहाँ पे बात करें आइडिया की, तो अगर आइडिया में देखेंगे अब आपको कार्रवाई क्या करनी है। आइडिया की न्यूज आ गई है जैसा आपको बताया था, तो उसके बेसिस पर हमने बोला था, अपने एक आइडिया का डेडिकेटेड वीडियो बनाया था और हमने बोला था कि आपको 11.50 पे इसको खरीदना है। 11.50 पे खरीद के आपको 10% का प्रॉफिट मिला है 12.50 तक के लिए। तो देखिए एक ही दिन में, और एक दिन में नहीं सिर्फ एक घंटे में, हम बताते हैं कैसे कह रहे हैं। देखिए आपको 10% का रिटर्न दिलवाया हमने हमारे चैनल पर रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंगली। आप हमारे सारे वीडियो पुराने देख सकते हैं, जब आप कंफर्टेबल हो तभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, तभी आप चैनल को आ, आपकी पेड सर्विस अगर चाहिए तो आप लीजिए, पर आप प्लीज देखिए इसको। देखिए यहाँ से 10, हमने 11.50 पे बोला था आपको बाय करने के लिए, पहली 15 मिनट में आपको मिला 11.50 पे, और देखिए 10% का रिटर्न आपको 45 मिनट में मिल गया है, 13 रुपए तक चला गया दोस्तों ये। तो इसको कहते हैं सही तरह का एनालिसिस, सही तरह की टेक्निकल अंडरस्टैंडिंग और क्लियर प्रिसाइज एडवाइस। ऐसा नहीं कि अगर ऐसा हो तो ऐसा करो, ऐसा नहीं तो ऐसा हो। हमने क्लियर बोला 11.50 पे आपको खरीदना है अपना, आपने खरीदा, 10% मिला, आपका इंट्राडे का काम खत्म। मॉर्निंग में 45 मिनट में आपकी जॉब डन, आप अपने नॉर्मल काम पे लग सकते हैं जैसा आपको चाहिए। तो ये आइडिया का एक नया स्टॉक जो हमने बताया था, ये भी एक अच्छा काम है। RELIANCE का हमारा थोड़ा सा कम रहा पर फिर भी अच्छा है। आइडिया का आप कल के लिए आपको ट्रेड बताते हैं क्या करना है। आप फिर भी इसमें अभी भी अगर आपको बाई चाहिए तो फिर भी आप इसमें बाई कर सकते हैं। कल का लेवल जो रहेगा ग्यारह रुपए सत्तर पैसे, ग्यारह रुपए अस्सी पैसे की रेंज में रहेगा और फिर से आपको अच्छा रिटर्न देने की उम्मीद कर सकते हैं इसमें। दोस्तों वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा, आपकी बहुत मेहरबानी होगी। अब अगर बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी में भी हमने कारोबार किया और यहाँ से हमारा पोजीशन जो लिया था हमने करीब साढ़े दस बजे के आसपास यहाँ से पोजीशन लिया और हमारा टारगेट होते के साथ ही हमने अपनी पोजीशन कवर कर ली। आज का जो लो बना है वो बना है 22,878 और जो हाई बना है 23,394। तो काफी ज्यादा करीब करीब आप समझिए 425 पॉइंट के आसपास की इसने रेंज बनाई है आज। तो ठीक ठाक काम किया है। अगर आपको डायरेक्शन क्लियर थी, आपको पोजीशन क्लियर थी कैसे करना है, तो आपको अच्छा काम हुआ होगा इसमें। टॉप गेनर में सिर्फ एक बैंक है जो भी सिर्फ पॉजिटिव मेंटेन ही कर पाया अपना, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। गिरने वालों में सारे बैंक गिरे हैं लगातार। AXIS Bank को हमने बोला था गिरा है, फेडरल बैंक गिरा है, SBI बैंक गिरा है 2.65%। तो सारे के सारे बैंक जो हमने जैसे बताए थे वैसे प्रेडिक्शन के अकॉर्डिंगली वो गिरे हैं। अब हम आज की स्पेसिफिक ट्रेड बताते हैं। आज जो हमने अपने पेड कस्टमर्स को ट्रेड करवाई थी वो ये थी, निफ्टी की 11,550 की कॉल में हमने काम किया था और हमें हर लॉट में करीब करीब चौदह रुपए का प्रॉफिट हुआ था, जिसमें हमारा 12 लॉट में हमने खुद से काम किया था। क्लाइंट के अलग अलग क्लाइंट के अलग अलग पोर्टफोलियो होते हैं तो उनके हम जैसे एडवाइस करते हैं वैसे मैनेज करते हैं वो, पर हम अपनी बात कर रहे हैं। हमने 12 लॉट में काम किया था और हमारे को टोटल प्रॉफिट बारह हजार छह सौ रुपए का हुआ। ब्रोकेज, क्योंकि हम हर लॉट को अलग लेवल पर खरीदते हैं, उसकी सिक्स हंड्रेड थर्टी सिक्स रुपीज़ की ब्रोकेज कटाने के बाद में ग्यारह हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये का फायदा हुआ, eleven thousand nine hundred sixty four rupees का हमको प्रॉफिट हुआ है। ये हमारा स्क्रीनशॉट जो हम व्हाट्सएप मैसेज अपने पेड कस्टमर को भेजते हैं। सुबह दस बजे, सवा दस बजे के आसपास हमने कस्टमर्स को एडवाइस किया था एक्शन लेने के लिए। Please consult your financial advisor before investing and trading, as trading is a very very risky business and not suitable for everybody. अब अगर बात करें स्टॉक के एक्टिव स्टॉक्स की, टुडे RELIANCE की तरह हमेशा की तरह टॉप एक्टिव स्टॉक्स में है, 2730 के आसपास इसमें ट्रेड हुई है। Idea interestingly second active stock बनाए फिर से लगातार कंसेक्यूटिव सेकंड डे, 2000 करोड़ के आसपास की इसमें ट्रेड हुई है। बजाज फाइनेंस 1700 के आसपास इसमें ट्रेड हुई है और मारुति में भी काफी अच्छी ट्रेड हुई है आज। मारुति अकेला स्टॉक था निफ्टी में जो पॉजिटिव बंद हुआ है और उसकी ट्रेड वैल्यू जो 1570 के आसपास की ट्रेड है इसमें। तो ये अच्छा व्यू बन रहा है यहाँ पर आगे आने वाले टाइम के लिए। थोड़ा हो सकता है कुछ टाइम के लिए नेगेटिव रहे, क्योंकि ज्यादातर टॉप ट्रेडेड स्टॉक सारे के सारे नेगेटिव खुले हैं इंटरनेशनल मार्केट के प्रेशर की वजह से। अब हम मंडे का प्लान, मंडे का जो हमारा प्लान है सिंपल है। इंटरनेशनल मार्केट अभी भी नेगेटिव बायस्ड है, थोड़ा डाउ जोन्स ने पॉजिटिव दिखाया था पर ओवरऑल इन जनरल हमें नेगेटिव लग रहा है। हमने कोई पोजीशन लेके जाना ठीक नहीं समझा है, क्योंकि अनसर्टेनिटी, स्पेशली दो दिन की अनसर्टेनिटी हम लोग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं और साथ में हमारे कोरोना केसेस भी अभी बहुत तेज बढ़ रहे हैं और चाइना की टेंशन भी अभी बहुत ज़्यादा है यहाँ पर। अभी तो और ज़्यादा दिक्कत वाली बात हो गई है क्योंकि वहाँ पर चाइना लोग भी अपने बंकर्स और अपने टैंकर्स लेके आ गए हैं तेजी से। तो ये थोड़ी सी अभी टेंशन वाली बात है जिसकी वजह से हम लोगों को आ, थोड़ा सा संभल के काम करना है अपनी पोजीशंस का। कल का ट्रेड प्लान जैसा हमने बताया, अगर आप चाहें तो निफ्टी सितंबर का फ्यूचर आप बाय कर सकते हैं 11,350 के ऊपर। टारगेट वन रहेगा 11,400, 430, टारगेट थ्री रहेगा 455, स्टॉप लॉस रहेगा 11,310 का। दोस्तों ये अभी के बेसिस पर पोजीशन है, अगर कुछ पोजीशन चेंज होती है, जैसे हमने कल हमने क्या किया था, हमने पहले बाय के लिए बोला था दोपहर को, फिर हमने करेक्ट वीडियो करके डाला दोबारा से, क्योंकि जब डाउ जोन्स इतना गिर गया था तो हमने सेल करने के लिए बोला सब चीजों को, और उसके हिसाब से आप अपना वीडियो देख सकते हैं जो हमने आपको दिखाया अभी। तो इसका जो निफ्टी का आपको लेवल्स है अभी के हिसाब से, अगर कोई पोजीशन चेंज होती है तो हम आपको नया वीडियो या फिर टेलीग्राम चैनल पर हम आपको लाइव अपडेट कर देंगे, आप उसके हिसाब से अपना काम कर सकते हैं जैसा आपको कंफर्टेबल लगे। तो ये आज का हमारा समरी है। इफेक्टिवली हम बहुत आभारी हैं दोस्तों आपके, आपने जो हमें प्रेम और स्नेह दिया है इतने कम समय में, दो महीने के अंदर आपने बहुत प्रेम स्नेह दिया है, हम बहुत आभारी हैं आपके। आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत।